आपको पूरा में आपको सिखा रहे हुँ यहां पर इस ग्रैश कोर्स में अगर आपको नहीं मता यह आगई वीडियू आई बटन में जाकर देखो इसमें मैंने बताया है कि यह सीरीज क्या है क्यूं है कैसे सटार्ट हुई किस वज़ज़े सटार्ट हुई कैसे मुझे आइडिया आया क्या कैसे इनकों मिलने वाला है जाकर देखना उसके बाद description में मैंने playlist का link दिया है पहले जागरा पहला चट्र देखो फिर दूसरा फिर तीसरा उसके बाद आओ यहाँ पर तब तुम्हें समझ में आएगा कि हाँ एक course चल रहा है वरना तो तो मूठा के आजाओगे कुछ सीखोगे है नहीं फिर ब्लेम करोगे कि भाईय मुझे कोई सिखाता नहीं है यह वो सिखा रहा हूँ तो सीखो और ऐसा नहीं कि सीखो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी बिना प्रैक्टिस के तुम कभी आगे नहीं बढ़पाओगे में पास बहुत महें जाते हैं कि सर आपका कोर्स एक नमबर है तगड़ा है पूरे बाइनी में ऐसे कोई नहीं सिखा रहा लेकिन सब मुझे रिजल्ट में आ रहे रिजल्ट कहां से आएगा भाई मैं अपने टाइम पे ददद गंटा बारा गंटा प्रैटिस करता था दिन का रिकॉर्ड है मैं टाइमर लगाता था कि हां मुझे दद गंटा प्रैटिस करनी है तो ठीक वैसे यह आप करो सुबे उठते हो अपने टाइम निकालो कम से कम अगर आज गंटा नहीं दे पारे तो चाह गंटा पात गंटा शे गंटा दो तो ही तुम्हें रिजल्ट आएग तो आज है हमारा फोर्ट चैप्टर जो कि है आज इंडिकेटर का वह मुविंग ऐवरेज मैं जो मेरा में य चैट में एट पेड कोर्स बड़ सिखाता हूं सबकुष लाय में में जिखाता हूं यह च्छे इंडिकेटर तो क्योंकि यह क्रैश कोड़ से तो इसमें मैं तुमको में में चीज सिखाने वाला हूं ठीक है क्रैश को मतलब यह होता है कि में में चीजों को सिखा दिया जाए जिससे एक पूरा का पूरा रोड में बन जाया आप लोगों के लिए तो सबसे इंपोर् कि काफी और जाहरे इंडिकेटर सूचों जयसे कि मैग डी मैक्डी और शी बाौलिंगर्ट से हैं तो moving average को use करके बाकी indicators बने हुए हैं इतना तगड़ा इंडिकेटर है moving average तो moving average का आज यह chapter है moving average complete आप सीखने वाले हो सही बता रहा हूं यह paid knowledge है जो मैं देता हूं आज free में दे रहा हूं और दूँगा और subscribe कर लो क्योंकि अगले दो महीने के अंदर अंदर मैं पूरा का पूरा course binary options rating है जो मैं paid सिखाता हूं उसको बंद करके सब कुछ free में सिखाऊंगा यहां पर YouTube पे बिल्कुल 0-0 से top to top to top level तक हर वो चीज जो पूरे YouTube छोड़ो कहीं कोई paid में भी नहीं सिखा तरह होगा ना वह तुमको यहां सिखा दूँआ एक भाई की तरह तुम मुझे सबस्च बताना कमड़ में तुम खुल लिखते हो कि सर जे सर आप समझाते हो फूरे बाइडरी में कोई नहीं समझाता ठीक है तो आप लोगों के लिए complete चीज ला रहा हूं फ्री में सब्स्र करते हैं आज है दीपक हमारा moving average का chapter तो तो okay तो moving average सबसे पहले मुझे बताओ कि आप लोगों से या फिर तुमसे पोचना कि moving average इसका मतलब क्या हुआ अगर इसका अगर तुम मतलब सिर्फ English में moving average इसका मतलब क्या निकल रहा है क्या पता है moving average मतलब कि price कितना move कर रहा है उसका average निकालना इसी को बोलते है moving average कि price कितना उपर गया कितना नीचे गया उसका average निकाल देना उसको बोलते है moving average सिंपल और वही moving average हमें निकाल के देता है through the line वह जो मुविंग अवरेज इन्डिकेटर होता है जैसे कि मैं तुमको दिखाई देता हूं एक बास कि देखो moving average यह ठीक है आप जैसे कि तुम देखो अभी वह छोड़ो अब बार देखो यह क्या यह line यह moving average है ठीक है यह moving average है अब moving average भी कई तरह की होते हैं सब सीखेंगे अब हटा रहा हूं तो जो आपने line देखी वह क्या था वह moving average ही था वह price का moving average था अब वह कितनी सब्सक्राइब करेंगे step by step okay तो देखो सबसे पहला पाउन की what is moving average moving average is nothing but just average of price price का price कितना मूव हुआ है कितनी उसमें volatility है कितनी fluctuation है क्या उसका पिछला 10 केंटल का या 20 केंटल का कितना हाई था कितना क्लोस था कहां पर opening पॉइंट था कहां closing point था वह सब कुछ वह average निकाल के देता है और average निकाल के वह आपको future के support और resistance बना के देता है यानिकि जो भी आपने line देखी वह कुछ भी नहीं था बस सिर्फ और सुर्फ एक support और resistance था इतना समझ लो funda की हर indicator का एक ही काम होता है support और resistance बना के देना यही इसका भी काम है कि आपको पिछला यानि कि जो पिछली बीती candles हैं उनका moving average निकाल के आपको जो आने वाली candles हैं वहां पे support और resistance बना के दे दे यही काम होता है moving average का अब जैसे कि for example एक example देखो मान लोग कि तुम दस लोग एक कमरें बैठे हो अगर यह तुमसे पूछा जाए कि उस कम्रेक में सब की age का एक average क्या है what is the average of age जितने भी आप रूम में करें लोग बैठे हैं तो कैसे कैसे निकाल होगी मतलब उन सब की age को plus करके टोटल number of people करेंगे तो जैसे वहां पर मान लोग के रिकल किसी की age है 15 किसी की पत्षिस किल सीटर्थारा तो क्या कर देंगे उन सब को plus कर देंगे टिसने लोग हैं उनसे डिवाइड कर देंगे मालो 10 लोग हैं मालो सबकी एज का टोटल आया 200 है ना और 200 और लोग है 10 तो 200 को डिवाइड कर देंगे 10 से तो 20 तो 20 आ गया एवरेज यानि कि 20 जो है वह उस कम्रे में एज का एवरेज है तो ठीक वैसे ही यहां पर मालो हम कि मालो कि हमें 10 जिस लेक करें हो यह चल रही है अब मालो की हमने पिछली 10 केंडिल का यह निकालना प्राइस का फिसर तो एक दो तीन 4 5 6 7 8 jeans ना कहीं मुवी एवरेज क्या रखेगा इन दस केंड उपिंग सिरसी सपोअरे सेट आपको सपअज पर यही सिंपल पंडा होता है जसे मुव इवरेज आपको तो trend के लिए भी काम आता है, मतलब अगर मानलो कि price आपके moving average के नीचे है, तो यानि कि trend वहाँ पर हल्का सा downward है, ठीक है, bearish है वहाँ पर, और अगर price moving average के उपर है, तो price वहाँ पर bullish होगा, ठीक है, तो ये भी extra benefit है, यानि कि अगर price moving average के उपर है, तो आपको पार चलिए कि हाँ बुलिश मार्केट है तो बुलिश मार्केट में हम कहां पर ट्रेड लेते हैं सपोर्ट पर तो सपोर्ट पर ट्रेड लोगे तो वह क्वाल्टी डेट ऑटोमेंटिकली बन जाएगी राइट तो पहला पॉइंट हमने सीख लिया वाल इस मूवि के लिए एक मूवि यह लाइन बना देगा वह लाइन आप लोगे लिए सपोर्ट और हैसे काम करेगी जब फ्यूचर में मांगर उस पॉइंट पर आएगी आप रिवर्सल ले पाओगे और साथ में आपको ट्रेंड जो होता है वह ट्रेंड बताता है कि ट्रेंड क्या है त डिए अगर ऊपर है तो बूलिश मार्केट में आप सपोर्ट लेते हो जाधा इंगर एक बीडिए अब हम फटाफट एक बार यहां पर ना ट्याप करते हैं मूविंग आवर्ज पर यह रहा आभी आप लिग आपके सामने खुला हुआ है एक लाइन दिख रही होगी होगे मैं इसको परपल कर देता हूं और हलका सा मोटा कर देता हूं लाइन दिखरी है आपको सबको दिखरी हो गया यही है आपकी moving average की line simple यह सिर्फ एक moving average की line है अब बहुत लोगों के दिमाग में confusion होता है बहुत लोगों के दिमाग में के moving average के नाम होते हैं यह SMA WMA EMA SMMA TMA सब क्या होता है यह सब क्या होता है और हमें कौन सा यूज करना है और क्यों करना है यह सबसे बड़ा सवाल होता है लोगों का तो सब लोग ध्यांट सुनना होले point को देखो कुछ नहीं होता हमको जो यूज करना है binary option trading में वह को करना है EMA simple हमको यूज करना EMA इसका full form होता है exponential moving average क्या होता है और यह जो SMA है यह यह कुछ भी नहीं है यह बस moving average है बस इसके आगे इन्होंने simple लगा दिया है वह जो S है ना वह simple है तो full form होगी simple moving average तो उसको चाहिए तो moving average पढ़ो या simple moving average पढ़ो वह सेम बात है यह लोगों ने आपर पता नहीं किसे ने वहापर बस S लगा दिया है तो वह simple हो गया मतलब अगर S हटा दो तो भी वही है सेम अगर S लगा दो तो भी वही है सेम ठीक है लब SMA में सेम मतलब होता simple moving average अब हम binary options में यूज करेंगे वह हम यूज करेंगे EMA यानि कि exponential moving average अब क्यों यूज करेंगे अधिकों simple सा फंडा है जो SMA होता है वह क्या करता है पहले इसका function समझ लो इसकी for example अगर हम यहां पर लिख दें यह जो period है ना यह period का मतलब है कि पिछली कितनी candle का data कब वह average निकाल के देने वाला है moving average अगर 10 लिखा हुआ तो यानि कि वह पिछली 10 केंडल का अगर मैं इसको अगर मैं इसको 11 कर दूं तो यह पिछली 11 केंडल के आवरेज निकालेगा ठीक है तो हम यूज करें 50 moving average तो 50 करते देखो लाइन देखो चेंज हो गई दिख रहे है लाइन अब देखो जितना बड़ा पीरियड होगा लाइन प्राइस से उतना दूर जाएगी यह पॉंट या तक ना जितना ज्यादा पीरियड बड़ा होगा उतना लाइन दूर रहेगी मालो मैं यहाँ पे 200 कर देता हूं अब देखना क्या हुआ हुआ है और दूर होगी लाइन और अगर मैं इसको वापस पास कर दो देखना क्या होगा वह उतना ही पास दाएगी जिपक गई बिल्कुल तो जितना बड़ा नंबर होगा उतना जादा वह दूर रहेगी प्राइस से ठीक है अभी कौन सा हमको यूज करना है पीरियड वह बताऊंगा यह फिलहाल के अब ऐसे में क्या करता है सिंपल मुवी में इस क्या करता है कि पिछली 50 केंडिल का वह एवरेज निकालेगा उसका ओपरिंग देखेगा क्लोजिन देखेगा हाई क्लोज सब कुछ वल्ड़ीटी सब कुछ देखके वह आप लोगों के लिए यह लेवल बना के दे रहा है य यह लेवल है यह सिर्फ ओर सफ़ोर्ट और एडिस्टेंस ए पुछ भी रह दाया क्या यहां पर सपॉर्टी असल्प्र लीया यह बहुद देख्व लिए यहां पर देख लो ब्रेसां के पांक की यहां पर ब्रेक आउट के बाद इसी पॉक्त आइस पॉइसेंस लिया अग तुम खुद देख रहे हो तो यही यह काम है support बना के देना अब सवाल नंबर वन एसे में क्यों यूज करते हैं तो इसके लिए आपको function समझना पड़ेगा इसका अब अब क्या करता है मालोवा अपने लिखा है फचास तो ये पिछली पचास केंडल का data निकालता है अब यह क्या करता है कि इसके लिए जो वह क्यांडल है यह उनको सेम विख के रिस्पर्ट को यह एक ही नजर से देखता है मौण और उसका कहने का मतलब यह कि एसे में के लिए म वो भी उतनी ही important है जितनी ये पहली latest candle है यानि कि 50 की 50 candle की importance SMA के लिए same है वो ऐसा नहीं है कि किसी को जादा important जादा important वो देखता है और उसको कम देखता है फिर उसको कम देखता है फिर इसको ना वो 50 की 50 पहली recent से लेकर सबसे पुरानी तक अगर मैं आपे 200 भी कर दूँग अगर मैं आपे 200 भी कर दूंगा तो देखना आप 200 कर दिया तो पहली candle से लेकर जो 200 भी candle जो भी होगी जहां भी होगी 200 candle तक हर candle की importance उसके लिए सेम है उसकी value 200 की 200 candle की सेम है ना किसी की ज्यादा ना किसी की कम और यही कम ही है कि हम binary options trading में SMA को यूज नहीं करते हैं कि यहां पर हमें करनी है short term trading हमको latest data चाहिए कि latest time में market किस तरह से कितना वर्टाइल है कितना फ्लक्ट्वेट है latest time का हमको moving average चाहिए ना कि 200 भी candle का चाहिए तो हमको एक ऐसा moving average चाहिए जो latest candle को जाधा priority देता हो और जो पिछली पुरानी candle से उनको कम priority देता हो और वही चीज हमें करके देता है EMA तो जो exponential moving average होता है अब यहां पर जो आपको 200 दिख रहा है अब इसका बिल्कुल सेम उल्टा concept पहली candle जो पहली recent candle है इसके लिए सबसे जाधा valuable होती है इसके बाद जो दूसरी candle है वो इससे कम होती है तीसरी वाली इससे कम होगी चोथी वाली इससे कम होगी ऐसे करते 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 जो 200 200 वाली candle होगी वो सबसे कम इंप्पोर्टन होगी में के लिए और यही हमें हमें चाहिए कि हमको लेटेस्ट केंडल क्या कर रही है वह बना के दे ना कि 200 कैंडल यह वह हमको बना के दे तो यह बिल्कुल perfect जमें काम करता है क्योंकि यहां पर short term trading होती है तुम खुद देखते हो यहां पर खुद देखते हो तुम मतलब एक मिनट की दो मिनट की पांच में की trading होती है तो इतनी short term trading में हम 200 पीसे की important क्यों मानेंगे जैसे कि तुम हमने support level में क्या सीखा था कि हम levels को चेक करने के लिए सिर्फ और सिर्फ पांच स्वाइब तक जाते हैं पांच स्वाइब तक क्यूं हम 200 तक नहीं कई क्यों कि वह ने बताया था वहां ही प्रताया था कि हमको लेटेस्ट टाइंग पर देखना है कल क्या हुआ यह परसो क्या हुआ को मतलब है कि हां latest recent time में market क्या हरकत कर रहा है वह हरकत को पकड़के हम अपना future यहां पर प्रेडिट कर सकते हैं तो that's why हम यहां पर यह में यूज करते हैं इसको बोलते हैं exponential moving average यह में क्या करता है अगर मैं यहां पर 50 कर दूँगा 50 कर दिया तो जो पहली candle होगी वह सब moving average के लिए लेकिन अगर मैं SMA कर दूँगा लाइन में हलका सफर्क दिखा होगा SMA कर दूँगा तो 50 की 50 candle उसके लिए same important है जैसे वह पहली important है वैसे पचास तक same importance करता यह SMA और जो कि हमें नहीं से यह SMA stock market में हम यूज करते हैं SMA को basically long term investment के हम यूज कर सकते हैं वहां पर आपको यह अच्छा यूज करें कि ऐसे में वहां पर हाँ ठीक है जितनी भी candles है हमको data same मिलेगा उसका तो यहां पर binary options trading में हमको recent time का data अच्छा चाहिए है recent अब हमको चाहिए कि यहां इस वाले frame में क्या कर रहा है चार्ट हमको यह नहीं चाहिए कि हाँ यहां पर हमको यह नहीं चाहिए कि यहां पर चार्ट क्या कर रहा है तो that's why हम को recent time का average यह यूज करते हैं EMA दोनों का function समझ गया है ऐसे में क्या करता है उसके लिए हर candle की importance value बराबर है लेकिन EMA के लिए जो latest candle है उसकी importance सबसे जादा है और ऐसे करते करते वह हर candle पर कम importance करता है जो जो लास candle होगी उसकी value सबसे कम है इसके निजर में राइट तो हम यूज करेंगे EMA अब इसको पढ़ते है कैसे हैं simple जो भी आप period करोगे उसको पहले बोलोगे फिर इसको पहले बोलोगे हम पढ़ेंगे 50 EMA अगर हंड्रेड करते हम पढ़ेंगे 100 EMA ऐसा ठीक है और यह सब क्या है इसको तुम्हें कोई मतलब कोई यूज नहीं करना यह क्या है WMA कुछ नहीं है weighted moving average ठीक है तो अगर तुम कहीं भी कुछ भी देखते हो ना निउस पेपर में या फिर चार्ट में कहीं भी निउस में है क्या तो अगर तुम कुछ और दिख रहा है WMA या फिर कुछ नहीं होता वह से moving average है बर उसका मतलब अलग-अलग हो जाता है ऐसे में और EMA क्या फरक है कुछ नहीं ऐसे में हर केंडल को सेम नजर से देखता है ये में जो पहली केंडल है सबसे important वह होती है ठीक वैसे ही weighted moving average अलग होता है मतलब सबका एक ही होता है ठीक है सिर्फ support और एक बना के देना सिंपल ठीक है तो पढ़ते कैसे हो पिसीख गए 50 अमें अब कौन सा हमें यूज करना है हमको यूज करना है दो एक 50 एक 50 और एक 200 आप 200 कर तो यहां पर लगाएंगे यहां पर कर देंगे इसा कल कि अब यहां पर कर देंगे हम नंबर 200 कि अब देखो आपको यहां पर दो मुविंग एवरेस दिख रहे होंगे इससे काफी स्ट्रेजी बनती है picture memang video लाएंगे तो अलोंग लिए वो उसमें आप सीख लेना ठीक है अब-200 moving average 200 moving average is the king of all moving average जो हर moving average का King होता है जितने भी moving Average 44 50 जितने भी हैं सबसे बड़ा इंपोर्टेंट जो मुवी होता है वो दोस्तों का मुवी है 200 EMA ठीक है क्यों कि इसी को सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट लेवल माना जाता है ट्रेडिंग के पूरे चार्ट में हर मार्केट में सब कुछ क्यों कि यह हमारा आखिरी सपोर डिशलो हुआ कि यहां पर ट्रेंट रिबार्सल आगल यहां पर ट्रेंड रिबर्सल गज़ा में । ठीक है यहां पर तहीं से आया है बागे देख लो यहीं पर रिस्पेक्ट हुआ यहां से बेसिकली जो दोसर मुवी अरज होता है न यह तुम्हारा ट्रेंड के लिए काम आएगा अच्छा इसके अगर नीचे चार्ट है तुम आपर सर्फ पुट की ट्रेड लोगे रेडिस् लगाके राखने हैपकोगों ट्रेंड देख सकते हूं और यूजिटे वाटा इसके और आपको मार्केट में क्या जूसुक math time ऑपकोटOR पाई तो जितने में बी सकर्कर यहां पर होंगे आप BINO ढगए इसे कि यहां पर एक सपोर्ट आपको यह है यह जो भी आपको इम्पोर्टन्ट एशनार दिखें वह बना लो और जब मागड वहाँ पर आएगा तो आपको ट्रेड लेनी है और सिंपल यहीं पर जब इसके नीचे तो आपको पूट के ट्रेल लेनी है ठीक है यही है आपका मुविंग इसमें और कुछ भी रोकेट शाइंस नहीं है तो आपका जो भी प्राइज एक्षन है प्राइज एक्षन के साथ आपको यहां पर मुविंग एवरेज की कन्फरमेशन मिला के ट्रेड लेनी है कहने का मतलब यह कि माल लो कि अगर माल लो कि तुम इस एक से गन रोको इसको मैं खुल दिता हूँ इसको फह फैट करता ठीक है घर टेखो कि कहां तुमको लेवल देख रहे हैं यहां पर 1100 तो थो भी तो यहां रे अभीज़ा है आप कंपली लेते लेकिन अगर इसको on करेंगे तो हमें क्या दिख रहा है कि भाईया प्राइस तो दोसों मुई है इसके उपर है उपर यानि कि मार्केट बुलिश है और बुलिश मार्केट में हम तो हम यहाँ पर वी फिल होने के बावजूद रिवर्सल नहीं लेंगे देखो बच जाते हैं तो बच जाते हैं वहाँ पर तो तुमको ट्रेड लेने सर्फ और सर्फ और सर्फ सपोर्ट लेवल पर अगर मार्केट इसके उपर है तो इसके नीचे तुम लोगे रही करके दस में से नौ ट्रेट तुमारी आईटेम होगी 101 परसेंट ठीक है अगर्ट नीचे आ रही है अब इसके लिए यह सपोर्ट है तो अभी नहीं दिया यहां पर दूसरे चाट पर चलते हैं बाद फटा फट देखने हैं और अब देखो यहां पर एक बार प्राइस वह कहां ह लेकिन दोसों के नीचे है आठेक है ऑक इसमें कहां पर बताना मेंको इकसे ऊपने उपार है सबसूंद बहुत सबीख रहा है देखो 50 के उपर ही चल रहा है यहां पर 200 थाह्तों बहुत नीचे है 200 जो जो दोसों Gospel मूना होता है यह आखिस Top 8ble 2017 है पहले पचास के सीधा पराइस 30 तक आता है और 200 फिर अखनी है? inimeta परवारी आघ्र अगर तो थीक है अगर गया थो फिर भो है कि घुरने कि चिच्टाम के फिरिकर फिर गोले इसके दिख कर रहा है तो अब प्राइस के लिए यह वाला लेवल एसन आ रहा है तो अब यह ब्रेगोड के बाद सपोर्ट बनेगा तो अगर यहां पर कि हम कि रखते हैं कि तो लाइव दिखते हैं कि कुछ होप अगर ट्रेड तो लेंगे टेंड रॉट कर लेता हूं 你好ok अब देखो अगर यह फिल करता है तो हम टॉल लेते फिल नहीं करेगा तो ट्रेंट नहीं लेनी है सपोर्ट ट्रेंग लेनी है। तो ठीक है कहीं और रिसलते हैं आप यहां पर प्राइस आप खुद देखो एक बार यहां पर आप रेशन में रहा है इसको अच्छा का सब्सक्राइब बनाता हूं अब देखते हैं क्लोजिंग कहां होती है अजय के इस्ट्टल गैप है वैसी करना को यह लेवल मैंने कहां देख के बना है पीच्ट से देखके बनाए देख लो यहां बहूं है यहां भी रिवर्चल रूँ यहां products यहां भी रिवर्सल हूँ है तो चार बार बैक-to-back उसी पॉइंट पर रिवर्सल हुआ है तो यानि यहां पे यह करता है अच्छे से तो में बयाभ़ फुट के लिए ट्रेट लेंगे क्यूंकि मांकेट अबी कहा है दोस्तों के नीचे यानि कि है यानि कि बैरिटें लेंगे रेरी सेंस पर तो प्राइस के लिए अभी यह रेसितन लेट ही है ले Cons criticizing का वेट पर जा रहा है मार्केट तो इसका अगला लेवल आपका यह वाला भी है तो यहां पर आप हमें रिवर्सल ले सकते हैं कि हलका साई यहां पर थोड़ा लेंटिक लेंगे ठीक है तो कि यह बहुत छोटा है हुआ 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 है तो मैंने यहां पर 1010 डॉलर्स की 1234567 ट्रेड लिए क्योंकि यह एक क्वाल्टी ट्रेड है मेरे लिए ठीक है मैं आपको बताया था कि हमारे लिए यह क्या है रजिस्टेंस हैं और बिल्कुल सही ट्रेड मेरे कॉर्डिक तो यहां पर यहां पर रिजक्शन हुआ हुआ है पहले यहां पर यहां पर भी हुआ है और यहां पर भी हुआ है तो यहां पर छोटा सा गया था लेट एंट्रे लिए तो मेरे कॉर्डिन तो यह ट्रेड हमारी शॉर्ट होनी चाहिए वाकि आई हो आपको चार्ट दिख रहा हुए तो हो देखो मैंने जो लेवल बनाया था एक्जक्ट उसी पॉइंट पर आपका रिवर्सल हो गया इसको बोलते हैं केंडल घूमती है ठीक है मैंने बताया था और इसलिए मैं बोलता हूं मेशा कि मार्जनल सीफ्टी का यूज करो थोड़ा सा लेट एंट्रे लो अब बच गया अगर परफेक्ट लेजल तो फिर रिफंड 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 हो जाती कुछ भी नहीं होता लेकिन हलका सा लेट एंट्री से हमारे शॉट शॉट हो गया तो कभी भी आप ट्रेड लेते हो भली आपकी छूट जाए हलका सा दो पांस सेकेंड लेट अच्छा है इससे क्या ह आपका तुम्हारी एक्यूरिस्टी बढ़ जाए कि दस में दस भी आइटेम हो सकती है हां आपने लाइब देगा एक्जामपल अभी राइड सो आई होप समझ गया हो कि यहीं है मूविंग आवरेज ऐसे ही ट्रेड लेते हैं 50 को आप ऐसा सपोर्ट रेजिस्ट यूज करन अगर इसके नीचे है तो प्राय्ज बेष रहेगा इसके ऊपा है तो प्रायज बुलिश रहेगा तो बुलिश मार्केट में सपोर्ट पर ट्रेड लेना और बेरिष मार्केट में आप रेडिकां अगर्जिसंहसा Council हो गया यह या आपको ट्रेलर ना है ऐसे युदो था मुविंग अबरेज यही है मुविंग अबरेज कांसेप्ट आई हुआ तो कोई डाउट है अब लिए बन रहा है ना एक हां कहां पर यहां से रिवर्सल हुआ है यहां से बना लेते हैं फटा फट तो कैमेरे में आजा हुआ यहां से भी हमारा स्टार्ट हुआ है टेखलों अब यह देखो यह कीतनी जाथा क्व плохо टेट होगी यूंकि यह पहली बात तो दोसों के नीचे हम रेजिस्टेंस पर ट्रेड लेते तो 200 के नीचे यह हमारा वी वाला रेजिस्टेंस है और कितना तकडाई हमारा बनता है देख सीख रहे हो उसमें ये जोड़ देना आपकी अक्रेसिव बढ़ जाएगी हां मैंने पर डैक्शन में ट्रेड ली है रीजन क्योंकि देखो जो अगर तुम कैंडल का पोर्शन देखोगे तो 50 कितना पर्सेंट पोर्शन मुविंग एवरेज के नीचे है ओल्मॉस अधिनि एक रियल ब्रेक आउट कैंडल है राइट जब इस वाले मुविंग का ब्रेक आउट हो गया है तो इतना जाद है जब भी मुविंग रेकाउट होगा तो दूसरे वाले मुविंग को टश करने जाएगी तो 50 के ब्रेक आउट के बाद आप 200 के तरफ में यह बहुत होती है ठीक है तो फिलाल देखो लॉस चल रही है में मार्टिंगों के यूज करेंगे लॉस होती है तो टैन का ट्रेट था हम 20 लगाएंगे कि मेरे को ने तो यहां होनी चाहिए थी पर रिवर्स देखो कितना क्लोस से जाएगी देखना और हम और तो मैंने आप याप्रेंगे करीन के लिए से लिए आपको मार्टिंगी यूज करना सतर देरेक्शन तो अगली आको तो मैंने यहां पर इस वाली केंडली में यहां पर इस वाली केंडली होती तो मुझे शौट मिल जाता लेकिन मैंने ध्यान नी दिया बातों में और मैंने पर्फेक्ट एंट्री लेली वहां फॉस्ट गए हम और यह वाली केंडल देखो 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 देखा मने क्या आता गुंग गई और देखो हम प्रॉफिट में ही आये हैं ठीक है क्योंकि अगर देखो हमाना लॉस्ट कितना था टैन डॉलर तीस डॉलर था अब चालिस डॉलर में हमको रिटान आया थाटी अमलब 37 प्लस प्रॉफिट में यही त्रेड शोट है लेकिन नहीं लिया कोई बात नहीं मार्टिंग में यहां पर लेना भूल गया था वरना अगर मैं यहां पर लेता तो मेरी यही ट्रेड शोट हो जाती लेकिन नहीं लिया कोई बात नहीं मार्टिंग में यहां पर लेने यहां पर 40 डॉलर की और वह हमारा शोट हुआ तो दस डॉलर लॉस हुआ उसके बाद 20 तो 20 का डबल 40 40 डॉलर से रिकवरी मारी हो देखो रिकवरी हमारी शोट होई सिंपल लेने के साथ तो मार्जिनल अब यहां पर मैं एक ट्रेड और लूँगा इसको 200 के उपर आ गया है चार्ट आपको दिख रहा है कि अब दिख रहा है तो मार्केट अभी 200 200 को प्रेक कर रहे है तो अगर दोसे को कर सके आँ नीचे देखो एक ट्रेड आपका लेवल है यह तो कर सकती कहती है कि दिखते हैं क्लोजीं कहां हो यह कि अगर चोड़ती है तो फिर रहर बूट लेंगे अज़ाम्य के पहले पहले कि दोस्तों मुविंग अर्श का ब्रेक आउट हुआ है सेकेंड करमेशन की नीचे गैप है तो दोस्तों को ब्रेक करके नीचे वाले आसनार को टॉच करने के लिए जानी चाहिए इसी कंसर्प्ट से हमने यहां पर ट्रेड लिए 20 डॉलर्स की और मेरे करने के नीचे गैप है तो फिल करने के लिए यहां पर बन भी रही है ठीक है तुमको सब को सदमे आ रहा है कोई भी जो भी डाउट होगा लिखके लाना आप सब लोग अपने डाउट लिखना क्योंकि हम जो रिविजन क्लास करेंगे तो यहां प्रूद देख लो सब हुआ एक्जेक्ट यह हमाई ट्रेट शॉट शॉट हुई जो बताया था हुआ मैंने कहा था कि 200 मुविया इसका ब्रेक आउट हुआ है उसके साथ नीचे कई अचति कि वहां होता है कि मैंने कहा था ना घूमेंगी दीखो घूह गई ने कहा था ना कि याठों कि अभरिक आउट करें गोई लिए लिए अगर इसी क्लोजिंग इसके मुविं आपरोगी ऊपर होगी को परिया है आप एक तो इस सिचुएशन में लेना ठीक है हाँ सिम्पल है ट्रेण तभी लिए सब कन्फर्मेशन हो जैसे कि जब 200 का लेवल टूटा था तो हमारे पास सिम्पल इतना पता है कि यहां 200 लेवल टूटा है और नीचे असनार है और उसमें गयाप है तो यहां लेने कोई कोई भी क इंफर्मिशन नहीं हमारे पास सिंपल सिर्फ इतना बताएं कि यहां 200 लेवल टूटा है पर अगला असनार यहां पर अगर देखो यह तो ऊपर है विल गसा राइट से केंडल ऊपर जानी सही है अब देखो अगर यह केंडल 200 मूविंग आपर इसके ऊपर क्लोज करेगी तो हम कॉल लेंगे अगर इसके नीशे क्लोज करेगी तो पूट लेंगे अगर देख़ते हैं तो हलका से यहां गाप डाउन भी हुआ है तो मेरे कोडिंग यहां पर ग्रीन बननी चाहिए इसके उपर क्लोजिंग होई है तो यह से घूमनी चाहिए बागी देखते हैं कैसा रहता है रिजल्ट फिलाल जो मैं ट्रेड ले रहा हूं वह थोड़ा मैं अपने ले रहा हूं तुमको लिनिया से अपने प्राइक्शन के साथ सपोर्ट और इससे और सीखा ट्रेंड लेवल उस पर यह तो अपने अपनी तरीक से ले रहा हूं तो ड़ाले लेंट एंटीले के ठीक है ताकि बहुत नॉलीज मिल सके कि हां कैसे चीज को सब्सक्राइब हमारे दस डॉर बीज डॉर लॉस हुआ था काफी लोग यहां पर पैनी होकर पूरा लगा देते पैनिक नहीं होना है तुमको अब यहां पर देखो अगली ट्रेट 100% बनने वाली है कि मैं यहां पर देखो मुझे 100% हुआ हुआ है कि तुमने एक चीज नोटिस की यह केंडल भी देखो कितनी नीचे गई थी अगर मैं अगेन यहां पर लेटेंटी ले लेता तो यह भी शौट हो जाती लेकिन अगेन अगेन बातों के चक्कर में वह ध्यान मेरा जाए नहीं रहा है लेकि मैं तुमको कहा था कि मैं तुमको लिखकर दे रहा हूं कि यह ट्रेट हमारी मार्टिक नाइटिम होगी इसलिए मैंने यहां पर 1234 हमारा लॉस हुआ 20 डॉलर तो मैंने यहां पर 80 डॉलर्स की पुट ल कर रही है तो जो गया फिलिंग होती है वह भी बहुत क्वाल्टी वाली होती है जब प्रैट्रिक्स करोगे तो प्रैट्रिक्स में यह ट्रेट्स लेना यह लेवल कैसे होते हैं ट्रेडिंग में और साथ में गेप डाउन इसका एक चेप्टर होगा प्रॉपर उसमें हम सीखेंगे आगे तो देखलो माई ट्राइटिम हो गई है 20 डॉलर्स था 80 डॉलर्स हमारा प्रॉफित हुआ यहां पर तो इसी को बोलते हैं मनी मेंजमेंट पैनिक होके कुछ नहीं मिलता तुमको मनी मेंजमेंट बढ़करा रखना है तो आई होप कि आप लोगों ने सीख लिया होगा मुविंग अबरेज क्या होता है क्या नहीं होता है और आपने डाउट बनाके रखना क्योंकि एक डाउट लास लूँगा वह डाउट क्ले करू सबसे जो भी आप कमेंट में डाउट लिखोगे वह डाउट ठीक है तो कमेंट करना कि आपको एक चैप्टर कैसा लगा मुविंग एवरेज का मिलते हैं नेक्स चैप्टर में और सीरीज को पूरा फॉलो करो जाके पहली वीडियो से देखो तभी तुम लोग सब कुछ दों क्राइ मोटरा बेवी